कथा है पंडित की थाली और raja बनने का सुख। एक गांव में महेश अपने परिवार के साथ रहता था, जो बहुत ही गरीब हालत से गुजर रहा था। उसके परिवार में उसकी पत्नी और माता पिता थे। महेश और उसके पिता जंगल से लकड़ियां काटकर गुजर बसर करते थे। वे लकड़ियों को बाजार में बेचते, जिसके बदले दुकानदार उन्हें गुड़ चना देता। यही खाकर वे गुजारा करते थे। महेश की माँ लालची स्वभाव की थी। वह रोज गुड़ चना खाकर गुजारा करने वालों में से नहीं थी। तो उसने गुस्से में एक ही बात बोली कि 25 साल हो गए शादी को, अब तक खीर हलवा नहीं खाने को मिला, यह कैसा घर है। माँ की बात सुनकर महेश सोचने लगा कि माँ ने आज तक खीर हलवा नहीं खाया, अगर मैं उनको खीर हलवा ना खिला पाया तो मैं कैसा बेटा। वह अगले दिन सुबह जल्दी ही खड़ा होकर जंगल लकड़ियां काटने चला गया। उस दिन वह ज्यादा लकड़ियां काटता है, जिससे वह गुड़ चने की जगह दुकानदार से पैसे मांगता है। दुकानदार उसे 5 रुपए देता है। उन पैसों से वह खीर हलवे का सामान खरीदता है और अपनी माँ से खीर हलवा बनाने के लिए कहता है। सामान देखकर उसकी माँ बहुत खुश होती है और बनाने की तैयारी करने लगती है। जैसे ही खीर हलवा बनकर तैयार होता है, महेश की माँ उसे 4 थालियों में डाल देती है। लेकिन अचानक उसके घर एक ब्राह्मण प्रकट होते हैं और भिक्षा की मांग करते हैं। उनके पास ब्राह्मण को देने के लिए कुछ नहीं था, तो महेश अपनी थाली भिक्षा समझकर ब्राह्मण को दे देता है। ब्राह्मण अत्यधिक प्रसन्न होते हैं, किंतु उसे खाने के बाद भी उनका पेट नहीं भरता। तो महेश के पिता भी अपनी थाली उन्हें दे देते हैं और बाद में उसकी पत्नी भी अपनी थाली ब्राह्मण को दे देती है। महेश की माँ यह सब कुछ देख रही थी। ब्राह्मण को देने के डर से वह जल्दी जल्दी खीर हलवा खा जाती है। ब्राह्मण वहां से चले जाते हैं और थोड़े ही दिनों में महेश और उसका परिवार धीरे धीरे मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। भगवान एक थाली का फल उन्हें अगले जन्म में देते हैं।
उन सब का दोबारा जन्म होता है। महेश अगले जन्म में राजा भोज बनकर जन्म लेता है। उसके पिता सबसे बड़े ज्ञानी पंडित और उसकी पत्नी उस ज्ञानी पंडित की बेटी जो खगोल शास्त्र में निपुण थी, लेकिन अभी तक उसकी मां का कोई पता नहीं था। अपने ऐशो आराम को देख राजा भोज एक दिन दुविधा में फंस जाते हैं कि मैंने पिछले जन्म में ऐसा क्या पुण्य किया था जिसकी बदौलत ईश्वर ने मुझे राजा भोज बनाया। राजा अपने आसपास के सभी ज्ञानी पंडितों ब्राह्मण को महल बुलवाता है और उनसे यही सवाल करता है कि मैंने पिछले जन्म में ऐसा क्या पुण्य किया था जिसकी बदौलत ईश्वर ने मुझे राजा भोज बनाया। सभी पंडित ब्राह्मण राजा के नगशास्त्र व जन्म कुंडली देखने का प्रयत्न करते हैं, लेकिन सभी असफल हो जाते हैं। कोई राजा को बताता है कि दूर एक गांव में बहुत बड़े ज्ञानी पंडित रहते हैं, केवल वही आपको पिछले जन्म के बारे में बता सकते हैं। राजा भोज यह बात सुनकर अत्यधिक प्रसन्न हो जाते हैं। उस पंडित को बुलाने के लिए राजा भव्य समारोह का आदेश देते हैं। महल से उसके गांव तक लाल कालीन बिछाई जाती है। बैंड बाजों के साथ पंडित का स्वागत किया जाता है। जब वह पंडित महल पहुंचता है तो ना राजा को और ना ही उस पंडित को यह पता था कि हम दोनों पिछले जन्म में बाप बेटे थे। पंडित सभी उपदेशों में ज्ञानी था, लेकिन उसे नहीं पता था कि राजा पिछले जन्म से संबंधित सवाल करेंगे और ना ही वह पंडित पिछले जन्म के बारे में कुछ जानता था। राजा वही सवाल पूछता है। पंडित में राजा को मना करने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि राजा को इसके और इसके ज्ञान के बारे में बहुत कुछ बताया गया था। तो पंडित ने राजा के सभी सवालों के जवाब देने के लिए एक महीने का समय मांगा। राजा इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने पंडित के घर एक महीने के लिए महल का राशन भिजवाया। दिन बीतते गए। पंडित घबराहट के मारे सूखने लगा कि एक महीना होने पर क्या जवाब दूंगा। अपने पिता की हालत देख उसकी बेटी पूछने लगी, जो पिछले जन्म में राजा भोज की पत्नी थी। उसने अपने पिता से कहा, पिताजी, कुछ दिनों से आप मुझे परेशान दिख रहे हैं, क्या बात है, मुझे बताएं।
पिता यानी वो पंडित उसे सारी बात बताते हैं। बेटी ने गौर से सारी बात सुनी, जो खगोल शास्त्र में निपुण थी। वो कहती है, पिताजी आप परेशान ना हो, अगली बार जब महल जाना हो तो मुझे लेकर चलना, मैं दूंगी raja के सभी सवालों के जवाब। एक महीना पूरा हो जाता है। पंडित को महल बुलाया जाता है। raja के पूछने पर वह बोलता है, महाराज ये बात तो इतनी छोटी है कि इसका जवाब मेरी बेटी भी दे सकती है। उसकी बेटी सामने आती है। वह काफी खूबसूरत थी। कन्या raja के दोनों हाथ पकड़ती है और उन्हें स्वर्ग की यात्रा पर ले जाती है। वहां का दृश्य देखकर raja अचंभित हो जाता है। ईश्वर ने वहां बहुत ही सुंदर महल बनवाया था, जहां चारों ओर सुख ही सुख थे। raja उसकी विद्या देखकर हैरान रह जाते हैं। raja समझ चुके थे कि उसके सभी सवालों का जवाब केवल वही दे सकती है। raja मन ही मन उससे विवाह करने की सोचने लगते हैं। थोड़ी ही देर में raja भोज देखते हैं कि स्वर्ग का सुंदर महल अचानक टूटने लगता है। कन्या समझ चुकी थी कि raja के मन की बात ईश्वर को मंजूर नहीं। वह raja को वापस नीचे ले आती है। raja स्वर्ग के महल के बारे में कन्या से पूछते हैं तो वह कहती है, raja वह महल ईश्वर ने स्वर्ग में आपके लिए बनाया था, किंतु आपके मन में जब मुझसे विवाह करने की बात आई तो महल टूटने लगा, जो ईश्वर को मंजूर नहीं है। raja उसकी बात सुनकर हैरान हो जाते हैं और ईश्वर का इशारा समझ जाते हैं। वह खुद उसका विवाह एक राजकुमार से कराते हैं और एक भाई बनकर उसे विदा करते हैं। raja उसको विदा करने के लिए जब डोली में बैठाने जाते हैं तो वहां भिखारियों की कतार थी, जिसमें महिलाएं एवं आदमी दोनों थे। तब पंडित की बेटी raja को उसके पिछले जन्म की कहानी बताती है कि आप और मेरे पिता पिछले जन्म में बाप बेटे थे और मैं आपकी पत्नी थी। आप दोनों जंगल से लकड़ियां काट कर अपना और हमारा पेट भरते थे। एक दिन हमारे घर खीर हलवा बना, जो एक ब्राह्मण खाने आया था, जो कोई और नहीं स्वयं कृष्ण भगवान थे।
हम सब ने अपनी अपनी थाली उस ब्राह्मण को भिक्षा समझकर दे दी, लेकिन आपकी माँ ने अपनी भूख मिटानी चाहिए, जिसका फल ईश्वर ने हमें इस जन्म में दिया है। raja उससे माँ के बारे में पूछता है, क्या माँ का दूसरा जन्म हुआ? तो वह बताती है, raja, यह जो भिखारियों की कतार है ना, यहीं आपकी माँ कटोरा लेकर खड़ी है।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।